नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारी यूटूब चैनले पेस्ट और ग्राफिय में फ्रेंड्स आज की जो डिक्टेशन रहेगी वो रामदार गुता पार्ट के लेशन 17 और 18 की डिक्टेशन रहेगी पूरी 10 मिनट के फूल डिक्टेशन है ठीक फ्रेंड्स यदि आप अब ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया है तो सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें ठीक है फ्रेंड्स और जो है इसके आउटलेंज की पीडियाप अमारे टेलिग्राम चैनल पर दे दी गई है तो टेलिग्राम चैनल का लिंक आप डिस्क्रिप्शन मे जो तियारी करते हैं उन्से समल कोई भी वात हो कोई प्रोलम आरी हो तो आप कमेंट में आम में पूछ सकते हैं आपको उसका जवाब दिया जाएगा ठीक पृइड्स तो डिक्टेशन रिक्टेशन स्टार्ट करते हैं गोरव गरीमा एवं उच्छ परंपराओं को ध्यान में रख कर नय केवल आपको सिक्षित होना है बलकि सिक्षा समाप्त करने के पश्चात पूरूसों के साथ सहे गामेनी बन कर आपको सब दिसाओं में कदम बढ़ाना है स्वतंतरता प्राप्ती के बाद अब राष्टर के नव निर्मान के कार्य में आपको भी उचित रिती से भाग लेना चाहिए यह सब तभी संभव हो सकता है जब हम वर्तमान सिक्षा पद्धती की कमियों एवं दोसों को दूर कर उसको अपने अनुकूल एवं उपयोगी बना सकेंगे इस संबंध में भी देश में परसपर विरोधी विचार धाराएं पर चलित है आधुनिक सुधारवादियों या जो अपने को प्रगती सील कहते हैं उनकी धारणा यह है कि बालक बालिकाओं को एक साथ सिक्षा दी जाए और दोनों की सिक्षा प्रणाली एक सी हो उनका यह भी विचार है कि इस्तरियों को नए केवल सिक्षा पद्धती में ही बलकि अन्य छेत्रों में भी पुरूसों के बराबर के अधिकार मिलने चाहिए तथा उन्हें समपूर्ण सामाजिक स्वतंतरता होनी चाहिए उन्हें समाज के समस्त व्यवसाय और व्यापारों में समान रूप से भाग लेना चाहिए और सिक्षा प्रणाली की प्रचना इन सब के अनुकूल होनी चाहिए दूसरी और कटर पंथियों के विचार इनके विप्रेत हैं इस परकार इस्तरी शिक्षा और अन्य बातों के समंध में हमारे देश में वर्तमान समय में परस्पर विरोधी विचारधाराएं परचलित हैं इन दोनों में से कोन सी विचारधारा उपयुक्त हो सकती है और किसके द्वारा हमारी संस्क्रती एवं सब्यता फल फूल सकती है इस पर हमें ध्यान देना अवशक है जहां तक मेरा अपना विचार है मैं समझता हूँ की हमारे लिए इन दोनों के बीच के मार्ग को अपनाना स्रेश कर होगा वर्तमान सिक्षा पद्धती के आदर्श एवं उद्देश्यों में जो दोस्ट पाए जाते हैं उनके अतिरिक्त वह बहुत महंगी सिद्ध हो रही है प्रतिवर्ष हम अपने सिक्षालियों द्वारा हज्जारों विद्दार्तियों को तयार करते हैं जिन में से बहुतों को नोकरियां नए मिलने पर जीवी का चलाना बहुत कठिन हो जाता है इस परकार हम अपने सिक्षालियों द्वारा जहां काफी संख्या में विद्द्यार्थी बेकार तयार होते देखते हैं वहां फैसन परस्त भी तयार होते देखते हैं हमारे साधारन ग्रस्त घरों की लड़कियां जब प्रारंब में आदुनिक सिक्षालियों में परवेस पाती है तो धीरे धीरे वे भी वहां की फैसन परस्ती की सिकार हो जाती है और सुन्दर सुन्दर बहु मुल्य साडियां एवं भाती भाती की साध सरंगार की वस्तूओं की नकल करने लगती है जिससे अपने माबाप या अभी भावकों को परियाप्त मात्रा में व्यकराने के संकट में डाल देती है ऐसी सिक्षा प्राप्त कर जब वे स्कूल या कालेज छोड़ कर जाती है तो उनका जीवन भार सवरूप होने का भे रहता है क्योंकि जीवन के कार्य छेत्र में वह अपवई सिक्षा पद्धती धनो पारजन के उपयुक्त सिद्ध नहीं हो सकती यह नोकरी की आसा भी पूरी नहीं कर सकती और अंत में यह सिक्षा उनके लिए निकम में मालूम पड़ती है इसलिए हमें सचेत होकर सोचना है कि क्या वर्तमान सिक्षा पद्धती ही हमारे लिए उपयुक्त है पेरचेंच महोदे कुछ समय बाद जैसे ही समाचार पत्रों में बहुत से लोग काम करने लगे और प्रकाशन कार्य के लिए व्यवसाय यंत्रों की आवशक्ता पड़ी इस कार्य ने उद्ध्योग का रूप धारण किया निशुल्क प्रचार अथवा सेवा की भावना अब एव्यावारिक जान पड़ी और प्राय लुप्त हो गई समाचार पत्र उद्ध्योग का यह है विकाज संभवत स्वाभाविक है और आदोनिक विचार धारा के अनुरूप है फिर भी यद्धपी पत्रों का प्रकाशन एक उद्ध्योग के रूप में होता है समाचार पत्र सुद्धेश्य राष्ट्र सेवा की भावना तथा नेतिक दायित्व से एक दम मुह नहीं मोड सकते यहे भी सिविकार करना होगा कि इस उद्ध्योग की यतोचित उन्नती के लिए यहे आवशक है कि दूसरे उद्ध्योगों की भाती यहे भी उन सभी सादनों से संपन्न हो जो अन्य उद्ध्योगों ने या तो प्राप्त कर लिए हैं या वे उनकी प्राप्ती के लिए प् इत्मे है कि समाचार पत्र उद्योग उन्नत हो और इसका आधार अधिक से अधिक ठोस हो। इधर कुछ वर्सों से हमारे देश के समाचार पत्रों में जागरती की लहर आई है। उद्योग की आवशकताओं स्रम जीवी पत्रकारों की मांगों और पाठकों के हितों ने मिलकर ऐसी इस्तती पैदा कर दी की समाचार पत्रों की दसा पर पुनर्विचार करना आवशक हो गया। समाचार पत्र आयोग की नियुक्ती आयोग की सिफारिसों का प्रकासन और उन सिफारिसों पर सरकार का निर्णे ये सभी उक्त समस्या को सुलजहाने के सम्मेलित परियत्न है। मैं आसा करता हूँ की इन परियत्नों द्वारा समस्या का समाधान हो सकेगा। समाचार पत्र उन्नत होंगे और इस उद्योग में कार्य करने वाले सभी लोगों को संतुष्ट किया जा सकेगा। मैं जानता हूँ की यह सब कहना सरल दिखाई देता है। किन्तु व्यवहार में लाना बहुत कठिन होता है। परन्तु मुझे सु सिक्षित स्रोताओं से यह कहने की आवशक्ता नहीं की। मानविये गतिविदी के सभी छेत्रों में चाहे वहे राजनिती, उद्योग, अथवा, प्रैसासन का छेत्र हो। विभिन हितों और विचारों में सहयोग की भावना से राश्ट्र तथा समाज के हितों को सामने रखकर सामन जस्य इस्तापित करने का प्रैस आवशक है। मैं इतना निराशावादी नहीं की मैं यह समझूं की वे लोग जिनके सुझाव बड़ी बड़ी समस्याओं को सुलजाने में सहायक होते हैं। निजी समस्याओं का निबटारा करने में ऐस अफल रहेंगे। हाल में भारतिय संसद ने इस समंद में जो अधिनियम पास किये हैं उनका उद्देश्य समाचार पत्रों की समस्याओं को सुलजाना है। यह कहना अनावशक होता की कोई भी अधिनियम चाहे वह किसी भी छेत्र में सुधार के लिए लागू किया जाए। प्रभावपूर्ण रूप से तभी कार्यानवित हो सकता है जब सभी समंद दल उसे सहयोग की भावना से ही कार्य रूप दे। इन मामलों में अधिनियम के सब्दों का इतना महत्व नहीं जितना उनके पीछे नीहित भावना का होता है। क्या मैं आपकी संस्था से यह अनुरोद कर सकता हूँ की इस मामले में आप समाचार पत्रों को मार्ग दिखाए। आपकी संस्था निश्चे ही प्रमुक्तता अत्यंत प्रभावशाली समाचार पत्रों की प्रतीनिदी संस्था है। प्राय सभी बड़े समाचार पत्र आपके सदश्य हैं। सब्सक्षप